Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Defense Point तो दोस्तों कल से है यानि की 21 December से जो है आपके BSF Head Constable Ministerial और ASI Isteno के PST और Document Verification शुरू होने जा रहे हैं तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Center पर आपको कौन-कौन से Documents लेकर के जाने हैं और साथ या आपका जो PST है यानि की Physical वो किस प्रकार से होगा तो पूरी जानकारी आपको वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएगी तो इसको end तक देखिएगा और अगर आप लोग चैनल के उपर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के तो दोस्तों अगर सबसे पहले बात की जाए आपके Documents को लेकर तो इसमें सबसे पहले आपका आता है Admit Card तो दोस्तों Admit Card की जो है लगबग 2-3 Copies आप लोगों को यहाँ पर लेकर के जानी होगी और बहतर होगा कि आप लोग जो है इसकी Color Printout लेकर के जाएं उसके बाद दोस्तों बात आती है आपके Educational Qualification Certificate की तो इसमें दोस्तों यह mandatory है यानि कि यह compulsory है कि आपको 10th और 12th की Mark Seat और Certificate तो लेकर के जाना ही है लेकिन दोस्तों अगर आपके पास में graduation के Mark Seats हैं यानि कि आपने graduation कर रखी है तो आप लोग उसको भी लेकर के जा सकते हैं उसके बाद दोस्तों बात आती है Cash Certificate की तो देखे दोस्तों अगर आप लोगोंने OBC, SC या फिर ST से अपलाई कर रखा है तो आपके पास में Central Level का Cash Certificate होना चाहिए आपका जो data है वो proper होना चाहिए उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर जो है 8 से 10 color passport size जो photograph होती है वो लेकर के जानी है और याद रखिएगा कि यह जो आपकी photographs है यह 2 से 3 महीने से ज्यादा पूरानी ना हो ठीक है उसके बाद दोस्तों एक important point यह भी है कि आपको सारे के सारे documents की photocopies भी carry करनी है और यह जो photocopies है यह आपकी self-protested की हुई होनी चाहिए इसके अलबा काफी लोगों ने पूछाए कि क्या सरे domosile certificate लेकर के जाना है तो दोस्तों यह एक central level की भरती है तो इसमें अगर आपके पास में domosile certificate नहीं है तो भी चलेगा ठीक है अगर आपके पास में है तो आप लोग ले जा सकते हैं और नहीं भी है तो कोई दिकत नहीं होने वाली है तो इन documents के बारे में आप लोग विशेश तोर पर जान रखेंगे इसका screenshot भी आप लोग यहाँ पर ले सकते हैं इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें मैं आपको एक complete foundation batch course होने वाला है जो कि दोस्तों आपका 26 December से live हो जाएगा इसमें आपको जो है defense के top educators के द्वारा पढ़ाया जाएगा जिनको आप लोग भी screen के उपर देख सकते हैं इस batch course में दोस्तों आप लोगों को live classes के साथ साथ में complete study material और online mock test भी देखने को मिल जाएंग तो आप लोग जो है इसके अंदर enroll कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 1980 रुपे के साथ में और अगर दोस्तों आप लोग हमारा referral code defense point use में लेते हैं तो इससे आप लोगों को और भी additional discount देखने को मिल जाएगा दोस्तों इस batch में enroll करने के लिए जो link है वो मैंने आप लोगों को हम आपके BSF head constable ministerial और ASI के physical में क्या क्या होने वाला है तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि 21 December से यानि कि कल से आपके physical और document verification शुरू होने जा रहे हैं तो दोस्तों इसमें जो है सबसे पहले आपके height को measure किया जाएगा जिसमें कि दोस्तों male candidates की height है वो 165 cm होनी चाहिए और female candidates क कि जो height है वो 155 cm यहाँ पर होनी चाहिए और दोस्तों अगर आप लोग गोर्खा डोगरा या फिर जो है ST category से belong करते हैं तो उस case में male candidates की height है वो 165 cm होनी चाहिए और female candidates की height है वो 150 cm यहाँ पर होनी चाहिए दोस्तों height measurement हो जाने के बाद में आपके यहाँ पर chest को measure किया और अगर आप लोग general, OBC, SC या फिर EWS category से आते हैं तो आपकी chest जो है वो 77 cm होनी चाहिए unexpanded यानि की बिना full आए और दोस्तों full आओ के बाद में आपकी जो chest है वो 5 cm तक full नी चाहिए यानि की 77 से लेकर 82 तक और दोस्तों अगर आपकी chest का expansion जादा होता है तो उससे कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है लेकिन दोस्तों अगर आपकी chest का expansion 5 cm से कम है तो उस case में आपको यहाँ पर बाहर किया जा सकता है और दोस्तों अगर आप लोग ST category से बिलोंग करते हैं तो आपकी chest जो है वो 76 cm होनी चाहिए और आपका जो expansion है वो 81 cm तक होना चाहिए या आपको कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होने वाली है क्योंकि आपका जो final weight measurement है वो दोस्तों आपका medical के time पर किया जाएगा तो दोस्तों आपके physical में जो है यहाँ पर कोई भी running वगेरा नहीं होने वाली है सिर्फ जो है आपकी यहाँ पर height measure की जाएगी chest measure की जाएगी और weight को यहाँ पर measure किया जाएगा ठीक है और female candidates के लिए यहाँ पर chest का measurement नहीं होगा तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह सारी चीजन समझ में आ गई होगी और यह video भी पसंद आया होगा और पूरी जानकारी आप लोगों को मिल गई होगी तो दोस्तों अगर आप लोगों का और भी कोई doubt है या फिर कोई question है तो आप लोग इस video के नीचे comment box में comment करके हमें पूछ सकते हैं जिससे कि हम पूरी कोशिस करेंगे कि आपका doubt solve हो जाए और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इस video को like करिएगा चैनल पर नए हो तो उसको subscribe करिएगा और अपने दोस्तों के साथ में share करना बिलकुल भी मत भूलिएगा इसके अलावा दोस्तों हमारे telegram ग्रूप को जरूर से join कर लीजिएगा जिससे की छोटी सी छोटी अपडेट सबसे पहले आप लोगों को मिलती रहे तो telegram की भी जो link है वो मैं आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे description box में provide करवा दूँगा तो हम मिलते हैं एक नए वीडियो में नए topic के साथ में तब तक के लिए जै हिंद and thank you so much for watching this video